क्या हम पहले से शुरू कर सकते हैं? ये न्यूज आर नहीं है जब मैं आपको कोई जवाब दे रहा हूँ तो आप मुझसे दूसरा सवाल नहीं पूछ सकते आप बड़ी गलती कर रहे हैं सद्गुरू ये मामला दूसरा है तो क्या डर होना ठीक है? ये चार चीजें हैं सद्गुरू जिन से छुटकारा पाने के लिए हमें कहा गया है आपके गुरू कौन है? मैं क्यों बताओं? अगर मैं आपको रूपांतरण के साधन देता हूँ आपको सिर्फ साधनों का इस्तमाल करना सीखना है बस इतना ही जब मेरी बेटी बस साधे तीन महीने की थी वो मेरे साथ सफर करती थी मेरा एक हाथ उसे संभालता था और मेरा दायाँ पैर हमेशा पूरा नीचे होता था और मैं देश भर में कार से गूमता था और वो इसी तरह बड़ी हुई पांच साल की होने तक जब तक वो स्कूल नहीं गई हर रोज हमें एक अलग घर में होते थे हर तरह के लोगों के साथ रहना सभी उसे कुछ ने कुछ सिखाना चाहते थे मैंने कहा एक नियम है कि कोई भी उसे कुछ नहीं सिखाएगा कोई ABC नहीं, कोई 123 नहीं कोई कविता नहीं क्योंकि मुझे कोई परवा नहीं कि उनमें क्या है किसी ने उसे कुछ नहीं सिखाया जब तक वो 18 महीने की हुई वो बेधड़क 3 भाषाएं बोलने लगी क्योंकि उसने सब कुछ सुना क्योंकि उससे कोई बात नहीं करता था उसने आसपास की हर चीज़ को समझ लिया क्योंकि कोई उसे कुछ नहीं सिखा रहा था और वो इसी तरह बड़ी हुई और जब वो 12-13 साल की थी तो एक दिन वो मेरे पास आई और वो बस स्कूल से वापस ही आई थी वहाँ किसी चीज़ को लेकर परिशान थी और वो कहती है आप सभी को इतनी सारी चीजें सिखा रहे हैं पर आप मुझे कुछ नहीं सिखा रहे मैंने कहा मैं बिना कहे कुछ नहीं करता तुम आप मेरे पास आई हो तो चलो देखते हैं तुम्हें बस यही जानने की ज़रूरत है। तो मैं यह जानना चाहता हूँ कि आप कितने इंसान हैं। आईए मैं आपको बताता हूँ कि मैं कितना इंसान हूँ। मैंने अपना सवाल पूरा नहीं किया। तो मैं जानना चाहता हूँ कि क्या आपको किसी चीज से डर लगता है मैं जानना चाहता हूँ कि क्या आपको डर महसूस होता है और मैं ये भी जानना चाहूँगा कि क्या आपको किसी चीज का मोह है क्या हम पहले से शुरू करें मुझे खत्म करने दीजिया इन्यूज आर नहीं है ठीक है जब मैं आपको एक जवाब दे रहा हूँ तब आप मुझसे दूसरा सवाल नहीं पूछ सकते मैं वापस आउंगा मैं वापस आउंगा मैं हम अभी रिपब्लिक में भी नहीं है आप एक बड़ी गलती कर रहे हैं सद्गुरू 2014 में मैं राहूल गांधी नाम के एक युवा आदमी से मिला था मुझे नहीं पता लोग फिर से क्यों हस रहे हैं उन्होंने भी आप की तरह मुझे टोका था मैं बाद में वापस आया लेकिन बाद में आपको मेरे सवाल का जवाब देना होगा यहां मामला दूसरा है तो मैं उस पर आऊंगा मैं उसी और बढ़ रहा हूँ तो यह लड़की मेरे पास आती है और ऐसा कहती है तब मैं कहता हूँ देखो तुम्हें बस यही जानने की ज़रूरत है कभी किसी को उचा मत देखना वो मेरी और देखती है आपके बारे में क्या मैंने कहा मैं भी नहीं कभी किसी को उचा मत देखना कभी किसी को नीचा मत देखना बस यही सीखे अगर आप किसी को उचा नहीं देखते, अगर आप किसी को नीचा नहीं देखते, तो आप हर चीज को वैसे ही देखेंगे जैसी वो है अगर आप हर चीज को उसके स्वाभाविक रूप में देखेंगे, तो आप अपने जीवन से सहजता से गुजर पाएंगे इसमें बस इतना ही लगता है अब मैं कितना इनसान हूँ आपने अभी इनसान कहा और लगभग हर कोई हर जगा जहां भी जाता हूँ मैं लोग इनसान शब्द से हमेशा मानव होने की सीमाओं के बारे में कहते हैं पर कभी मानव होने की विशालता के बारे में बात नहीं करते अरे मैं तो बस एक इंसान हूँ पर आप ये क्यों नहीं कहते, मैं इंसान हूँ आप सबसे उपर हैं आप धर्ती पर सबसे उची प्रजाती हैं आपको सभी प्राणियों में सबसे उपर होना चाहिए। मैं तो बस एक इनसान हूँ। लोग ऐसा इसीलिए कह रहे हैं क्यूंकि जितना दुख वे अपने आपको दे रहे हैं, उतना कोई दूसरा प्राणी खुद को नहीं दे रहा। कोई चीटी या हाथी खुद को इनसान इतना कश्ट नहीं देता, उनका पेट भरा हो तो वे ठीक रहते हैं। इनसानों के लिए खाली पेट सिर्फ एक समस्या, भरा पेट एक सौ समस्या हैं। इसकी वज़ा ये है कि ये विकास से जुड़ी चीज है। ये एक विकास से जुड़ी चीज है कि आप जिसे सरिब्र कहते हैं, ये दिमाग आपके लिए नया है। विकासवादी पैमाने पर ये एक नई घटना है, ये बुद्धी। और ज्यादातर लोगों को इसे संभालना नहीं आता। वे दुनिया से दुखी नहीं हैं। ज्यादातर समय वे अपने ही विचारों और भावनाओं से अब जिस पल आप कहते हैं, आप मानवी हैं या नहीं, पहली बात, अगला सवाल कोई पूछेगा, क्या मैं हवा से सोने की चेन निकाल सकता हूं, क्या मैं कुछ और कर सकता हूं, या क्या मैं बाल्टी में से एक खरगोश निकाल सकता हूं, या क्या मैं अपनी जेब से एक क चमतकार दिखाऊंगा। मैं आपको ऐसे लोग दिखाऊंगा जो पूरी तरह सक्री हैं। ऐसे लोग नहीं जो किसी गुफा में बैठे हूँ। पूरी तरह काम में लगे हुए ठीक है। दिन के 24 घंटे, हफ़ते के 7 दिन हम सभी लगे रहते हैं। मैं आपको ऐसे लोग तो आप इनसान को एक सीमा के रूप में नहीं कहेंगे आप मानवता को एक बहुत बड़ी संभावना बताएंगे मेरा सवाल इस बारे में था कि क्या कुछ चीजें ऐसी हैं जिनसे आपको परे जाने की जरूरत है मुझे निजी तोर पर लगता है कि ये ठीक है डर महसूस होना असरुक्षाइं होना मो होना अच्छा है लेकिन हमें लगातार डर को लेकर बुरा महसूस करना सिखाया जाता है इसे जताना या इसको लेकर खुलना ये समस्या को बढ़ाना है अब आपको डर है कि आपका सूरवार महसूस करते हैं देखिए सद्गुरू मैंने आपको सुना मैं अभी न्यूजार देखता हूँ तो मैं क्या कर सकता हूँ ये मेरे साथ आम तोर पर नहीं होता पर रोटरी कलब खेर ठीक है आपने मुझे मेरा सवाल बुला दिया मेरा सवाल ये था कि हमें लगातार हमारी असुरक्षाओं को लेकर शर्मिंदा होना सिखाये जाता है हमें सिखाये जाता है कि मोह में न पढ़े हमारे जीवन में और हमारी हिंदू फिलोसफी में और दूसरी philosophies में हमें लगातार मोह छोड़ने के लिए कहा जाता है, मैं जानना चाहता हूं कि ये जरूरी क्यूं है, इसलिए मैंने आपसे पूछा क्यूंकि आपको आत्मग्यानी बताया जाता है, जो कि मैं जानता हूं आप है, मैंने आपसे पूछा था क्या आत्मग्यान असुरक्षा मोह बंधन महसूस करते हैं। जैसे ही आप किसी चीज को सम्मान के साथ देखते हैं, उससे आपका लगाव हो जाएगा। पर जा रहे हैं और कह रहे हैं, हमें इससे शर्मिन्दा होने की ज़रूरत नहीं है, डर होने दो, क्या ये सुखा दनुभव है? अगर ये सुखा दनुभव हैं, तो इन्हें बनाए रखिये ये आप पर हैं। मैं आपसे बस इतना पूछ रहा हूँ, हमारी आसपास की दुनिया में जो होता है, वो एक अलग बात है। दुनिया कभी भी सौ प्रतिशत वैसी नहीं होगी जैसे आप उसे चाहते हैं। अगर आप घर में दो लोग भी हैं, फिर भी ये सौ प्रतिशत वैसी नहीं होगी जैसा आप चाहते हैं। अगर ये 51 प्रतिशत भी आपके तरीके से होता है, तो आप ही बॉस हैं, ठीक है, उससे ज़्यादा नहीं होगा। लेकिन आपके भीतर जो होता है, वो आपके ही तरीके से होना चाहिए है ना। अगर आपके भीतर आपके तरीके से होता तो आप इसे आनन्द में रखते या डर में या दुखी वगरा आप खुद के साथ ऐसा नहीं करते हैं ना कम से कम अपने आप के लिए तो आप सबसे उंचे स्तर की सुखत्ता चाहते हाला कि आप जो अपने पडोसी के लिए चाहते हैं वो बहस के लाइक हो सकता है पर आप जो खुद के लिए चाहते हैं वो बहुत साफ है है ना तो डर होना ठीक है असुरक्षित होना ठीक है नहीं मैंने ऐसा नहीं का क्या लगाव होना ठीक है और मैं पूछता हूँ अगर आपके पास चॉइस होती है और एहंकार के बारे में क्या सद्गुरू डर्स, असुरक्षा, लगाव और एहंकार ये चार चीजे हैं सद्गुरू समय के साथ हमें बताया जाता है कि जैसे जैसे आप बड़े होते हैं और जीवन में जादा सीखते हैं आपको इन सभी चारों को छोड़ देना आपके गुरू कौन है? माफ किजिए आपके गुरू कौन है? मैं क्यों बताऊं? नहीं पर ये एक तथ्य है हमें यही बताया जाता है क्या ये ज़रूरी तोर पर सच है? एक बार में एक बात करते हैं इगो यानि एहंकार सभी इसके बारे में बात करते हैं अभी कोई भी इनसान की बात करें अगर वो कुछ शांदार करते हैं तो वो कहेंगे यह मैंने किया अगर वो कुछ बुरा करते हैं, ये मेरा इगो या एंकार था तो मिस्टर इगो एक बली का बकरा है जब भी आप बुरे होते हैं, वो हमेशा मौजूद रहते हैं पर जब आप कोई अच्छा काम करते हैं, तो बेशक वो आप होते हैं, है न मैं कह रहा हूँ, आईए जीवन को सीधी नजर से देखें, कि कभी आप शांदार होते हैं, कभी आप बुरे होते हैं, कभी आप खुश होते हैं, कभी आप दुखी होते हैं, अभी आपकी यही हकीकत है आपको एक बली के बकरे की ज़रूरत नहीं है हमें अपने जीवन में इतनी इमादारी तो लानी ही चाहिए कि मेरे भीतर जो कुछ भी होता है वो मैं हूँ और कोई नहीं बलकि मैं अगर आप इतनी बात समझते हैं तो अभी अगर आप देखें आप डर में हो या दुखी हो या परेशान हो या निराश हो अगर आप देखें कि ये सब मेरी वज़ा से है तो क्या आप इसे बदलना नहीं चाहेंगे? क्या आप इसे बदलना नहीं चाहेंगे? सौ प्रतिशत अब अगर मैं इसे बदरना चाहता हूँ, पर कैसे? अब आप साधनों के लिए पूछ रहे हैं इसलिए मैं यहां हूँ आपको रूपांतरन के साधन देता हुआ क्योंकि मानव जीवन में साधन महत्वपूर्ण है इंसानों के तौर पर हम इस धर्ती पर हमारी साधनों का उप्योग करने की वज़ा से ही हावी है नहीं तो शायद चीटियों या कुट्टों के जुंड मानव जाती पर हावी हो सकते थे पर हम उपकरणों का इस्तमाल कर सकते हैं साधनों की शक्ती ऐसी है अब ही अगर मैं आपसे इस फरनिचर में से एक छोटा सा पेंच निकालने को कहूँ तो आप अपने सभी नाखुन खो सकते हैं ये बाहर नहीं आएगा आप अपने कुछ दान भी खो सकते हैं ये बाहर नहीं आएगा अगर मैं आपको एक छोटा सा पेचकस दूँ तो ये बाहर आ जाएगा तो इसी तरह भीतरी आयामों को संभालने के लिए साधन मौजूद है ये साधन ये इस देश के USP हैं, जो अब पूरी तरह बिगड़ चुका है लोगों ने इसे ठीक तरीके से पेश नहीं किया है अगर मैं आपको रूपांतरण के साधन देता हूँ तो एक चीज होगी उन साधनों का इस्तमाल करना सीखना बस इतना ही, आपको कोई फिलोसोफी मानने की ज़रूरत नहीं है आपको किसी विचारधारा से नहीं जुड़ना है आपको स्वर्ग की और नहीं देखना है क्योंकि आपको नहीं पता कि वो किस दिशा में है लोग उपर देख रहे हैं आखिरकार आप एक गोल ग्रह पर बैठे हैं और ये कमबख चीज हमेशा घूमती रहती है अगर आप उपर देखते हैं तो लाजमी है कि आप गलत दिशा में देख रहे हैं